Dear student, we have to discuss about the implications of early understandings of inequality, science and technology for the development of sustainable society. हम सस्टेनेबल सोसाइटी की बात कर रहे हैं, हम एक स्टडी की बात कर रहे हैं और वो स्टडी जो है अमेरिका में की गई। हम उस स्टडी का हवाला देते हुए उसका प्रोसेस भी देखा कि उसमें कैसे डाटा कलेक्ट कैसे किया गया, इंस्ट्रूमेंट कौन सा यूज़ किया गया, फिर उसके रिज़ल्ट के ऊपर बात की गई, रिज़ल्ट के ऊपर हमने डिस्कशन की। अब सेम एक और स्टडी भी उसी पैरेलल उसके साथ की गई उसी अंदाज में, और वो जेंडर के ऊपर थी। अब देखिए, पहले हमने रेस के ऊपर बात की तो रेस की डिस्क्रिमिनेशन भी जो है उसकी बुनियादी काज जो है ये इट इज़ बाय डिफ़ॉल्ट है, हम इसके ऊपर बात कर चुके हैं। बिल्कुल इसी तरीके से हमारे पास जब हम जेंडर की बात करते हैं तो जेंडर भी बाय डिफ़ॉल्ट है। भाई देखिए, अगर मैं मेल हूँ तो इसमें तो मेरा कोई कंट्रीब्यूशन नहीं है, ये क्रिएटर का डिसीजन है, और क्रिएटर का जो डिसीजन है उसमें मेरी कोई मुशावरत नहीं है। असल जो बात इम्पोर्टेंट बात है वो जो बच्चों को समझाने वाली है, जो बच्चों को अवेयरनेस देने वाली है, चाहे हम वो रेस के हवाले से बात करें या हम वो जेंडर के हवाले से बात करें, इन दोनों सूरतों में जो इम्पोर्टेंट फैक्टर है वो बच्चों को ये अवेयरनेस देने की ज़रूरत है कि it is by default, we are not suppose to discriminate on the basis of the gender, on the basis of the race, colour, locale, इसकी बेस पे हमें नहीं करना चाहिए। बुनियादी तौर पर जो हमारा सिलेबस है उसके अंदर ना सिर्फ इस चीज़ को मेंशन करना चाहिए, बल्कि हमें ऐसी एक्टिविटीज़ करवानी चाहिए, ऐसे ग्रुप बनाने चाहिए, ऐसी ग्रुप एक्टिविटीज़ करवानी चाहिए जहाँ पे ये डिस्क्रिमिनेशन मिनिमम हो जाए। देखिए, जब मैं मिनिमम की बात करता हूँ तो बुनियादी तौर पे ये बात है कि हम इसको ख़त्म नहीं कर सकते। ख़त्म क्यों नहीं कर सकते? उसकी वजह ये है कि आप कोई भी एक्टिविटीज़ करते हैं, कोई प्रोसेस करते हैं, उसकी आउटपुट जो है उसके बहुत से फैक्टर्स हैं उनके अंदर इन्वॉल्व हैं। उन फैक्टर के अंदर हमारा एक फैक्टर ये भी है कि जो एक्टिविटीज़ की गई हैं तो जो एक्टिविटीज़ करवाने वाला है वो कितना ट्रेंड था।
दूसरा फैक्टर ये भी है कि उसका फोकस क्या था। जब हम डिस्क्रिमिनेशन की बात करते हैं तो क्या वो उसने डिस्क्रिमिनेशन को उस तरीके से एड्रेस किया? जब हम ग्रुप एक्टिविटीज़ की बात करते हैं तो क्या उनके ऐसे ग्रुप बनाए गए जिनमें जेंडर को भी एड्रेस किया गया, जिनके अंदर रेस को भी एड्रेस किया गया, जिनके अंदर कल्चर को भी एड्रेस किया गया? क्या इन तमाम चीज़ों को फोकस किया गया? फिर फोकस करने के बाद क्या उनकी अवेयरनेस दी गई? क्या आइडेंटिफाई किया गया कि कहाँ पे डिस्क्रिमिनेशन हो रही है, और अगर वहाँ पे उसकी आइडेंटिफिकेशन हो गई है तो क्या उसकी कोई रेमेडी तैयार की गई कि नहीं तैयार की गई? अब देखें, ये इनपुट से लेकर प्रोसेस और आउटपुट तक, इन तीनों चीज़ों के अंदर जो है आपका इंस्टीट्यूट भी इन्वॉल्व है, आपका टीचर्स भी इन्वॉल्व है जो आपकी ट्रेनिंग कर रहा है, उसके बाद आपके कुलीग्स भी इन्वॉल्व हैं, और सबसे बड़ी बात जो इससे पहले भी हम कर चुके हैं कि आपकी सोसाइटी और फैमिली भी इन्वॉल्व है। अब उसकी मैं आपको एक मिसाल देना चाहूँगा। हमारा इसी का एक इंस्टीट्यूशन है जो बहुत अच्छा रोल प्ले कर रहा है, हम फ़र्ज़ कर लेते हैं। हमारा जो टीचर्स है वो बहुत अच्छा ट्रेनर है, उसने डिस्क्रिमिनेशन के ऊपर बहुत अच्छी अवेयर पहले स्टेज पे अवेयरनेस दी और दूसरी स्टेज पे उसने एक्टिविटीज़ करवाई। बच्चे ने स्कूल के अंदर चंद घंटे, तीन चार पाँच घंटे उसने गुजारने हैं, इसी लेवल पर तो इससे भी कम टाइम होता है, मुमकिन है तीन घंटे उसने गुजारने हैं। ट्वेंटी वन आवर्स या ट्वेंटी आवर्स उसने अपनी फैमिली के साथ और सोसाइटी में गुजारने। अब देखें, हमने यहाँ पे जो प्रोसेस किया, हमने अवेयरनेस दी, हमने ग्रुप एक्टिविटी करवाई, हमने उसको बताया कि डिस्क्रिमिनेशन नहीं होनी चाहिए, वो जेंडर के हवाले से थी या रेस के हवाले से थी, लेकिन अगर उसने सोसाइटी के अंदर और अपनी फैमिली के अंदर उसी अंदाज में उसको नहीं ऑब्जर्व किया या वहाँ पे उसको कहीं तजाद पाया गया, कंट्राडिक्शन आ गई, तो फिर उसकी डेवलपमेंट में असर अंदाज होगा। अब इसमें दोनों चीज़ें शामिल हैं, आपका डेवलप कंट्री भी शामिल है, डेवलपिंग कंट्री भी शामिल है, आपकी सोसाइटी भी इन्वॉल्व है, उस, उसके बाद आपकी फैमिली भी इन्वॉल्व है। इन तमाम की इंटीग्रेशन से हम मैक्सिमम आउटपुट ले सकते हैं। और जब मैं कहता हूँ कि हम हंड्रेड परसेंट आउटपुट नहीं ले सकते, मैक्सिमम ले सकते हैं, तो जहाँ कहीं फैमिली सपोर्ट नहीं करेगी, जहाँ पे सोसाइटी सपोर्टिव नहीं होगी, सोसाइटी उन चीज़ों को अडॉप्ट नहीं कर रही होगी, वहाँ आपके रिज़ल्ट बेहतर नहीं आ सकते।